बिस्मिल्लाइर अर्मारे रहीम, अस्लाम अलेकुम स्टूजन्स, क्लास टूर का आज हमारा नाइन्थ लक्षर है मैथ का, पेज नुम्बर 20 से स्टार्ट करेंगे हैं, पेज नुम्बर 20 पे में कॉस्चन दिया गया, असाइंडिंग हैं डिसाइंडिंग ओर्डर, स्टूज जैसा कि बैकवर्ड काउंटिंग है, 10 से 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, इस तरह से, तो फस्ट पेज पेज नुम्बर 20 पे जो कस्ट रहना है, वो असेंडिंग ओर्डर है, यानि के छोटे से बड़े की तरफ मूव करना, यह वाला क्वस्टन हम देखते हैं, यह कुछ नंबर दिय करते हैं, तो 573, 573 को भी स्किप कर जाते हैं, हमारे पास फोर नंबर रहे गए हैं, इन फोर नंबर में से आपने देखना है, कि सबसे चोटा नंबर कून सा है, इसमें से सबसे चोटा नंबर 624 है, इसी तरह से 624 के बाद 849, then 871, and then 900, इसी तरह से बी क्वेस्टन है, बी क 692, 692 राइट किया, 692 के पास जो हमारे पास चोटा नंबर आ रहा था, वो था 729, यहां पर 729 राइट किया, उसके बाद 748, then 901, इसी तरह से पहले भी कर चुके हैं, तो यह आप लोग खुद से होमवक में करेंगे, नीचे से यह देख लें, यह बॉक्स में दो कॉस्ट तो सिए गए हैं, the greatest number on this page, इस page के उपर जो numbers दिये गए थे, आपने find करना था, इन में से सबसे बड़ा number कौन सा है, तो जितने भी numbers दिये गए हैं, इन में सबसे बड़ा number जो है, वो 998 है, यहां पर आप आप राइट करेंगे, next है, the smallest number on this page, सब पहले आपने सबसे बड़ number देखा, अब आपने सबसे चोटा number देखने है, तो इस page पर जितने भी numbers दिये हैं, इन में से सबसे चोटा number जो था, वो था 139, यहां पर हमने 139 राइट किया, page number 21 पर आते हैं students, page number 21 के उपर जो question दिया गया है, वो है कि आपने इन numbers दिये हैं, इनको आपने descending order में लिखना है, जैसे कि यह first वाला number रूनर ने यह वाला आपको करके दिखाया, यह में देखते हैं सबसे बड़ा number जो था, वो हमारे पास 950 था, सबसे पहले उसको write किया, उसके बाद 950 से चोटा number 841, then 841 से चोटा 749, उससे चोटा 642, then 624, then 590, इसी तरह से next रूनर ने again एक question दिया है, हम इसको करके देखते हैं students, देखें कि इसमें से सबसे बड़ा number हमारे पास कौन सा है, सबसे बड़ा number जो है, वो है 864, यहाँ पर हम 864 write करेंगे, इसी तरह से next आगे देख लेते हैं, 864 के बाद, जो हमारे पास number है, वो है 790, यहाँ पर 790 write करेंगे, 790 के बाद, 790 से चोटा जो number हमारे पास अब वो है 684, 684 के बाद, 542, then 531, and then 513, जी students, यह बाकी के questions जो हैं, यह नीचे जो questions चार दिये गए, यह भी सेम इसी तरीके से हैं, इनको भी आपने descending order में write कर लेना है, सेम इसी तरीके से, हम आगे next देखते हैं, page number 22 पे हमें क्या दिया गया है, write in 100, 10, and 16, students, यह question भी आप सेम इसी तरीके से पीछे कर चुके हैं, जैसे के यह यह वाला question था, 351, तो आपने देखना है, कि ones पे कितने 100 की position पे आपके पास क्या आ रहा है, ones मे जमादे हैं, आपके पास क्या आ रहा है, and 10's में क्या आ रहा, आप उपर लिख सकते हैं, one, 10, hundred, तो हमारे पास जो hundred हैं, वो three हैं, तो यहाँ पर आप write करें के 300, इसी तरह से 10's हमारे पास five है, यहाँ पर हमने write के आ five 10's, and ones हमारे पास one थे तो हमने one, one यहाँ पर write कर दिया इसी तरह से 693 है हम देखते हैं 600 नाइन टैन्स थ्री वन्स बाकी के वस्टन भी सेम इसी तरह से स्टूड़ दो यह आप लोग खुद से करेंगे बॉकस कोन सा नंबर शो कर रहा आपने लिखना आप किस तरह से लिखेंगे आप यह बीट्स काउंट करेंगे बिड्स थेंगे इतने लिखने ने इनपर यह और कर दिये हमारे पास हंड़र में अपने त्これ इंपर तू राइट कर दिया peng और इस से वंपएव और यहां पर आपने 6 राइट करना है, 10s में 1 and 2, यहां पर 2 राइट करेंगे, and 1s में 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, तो जो नमबर हमारे पास आ रहा है, वो है 628, बाकी के दो questions भी student इसी तरीके से हैं, यह दोनो questions आप लोग homework में करेंगे, thank you.